आते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल होने वाला एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, खासकर जीएस पेपर टू पॉलिटी से आप लोग इसको रिलेट कर पाओगे। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं MPLADS Scheme के बारे में। बहुत सरल से शब्दों में इस स्कीम के बारे में आप लोगों को समझा दूंगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा और इस स्कीम के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हम लोग को मिल जाएगी। इसको लेकर UPSC पहले क्वेश्चन पूछ चुका है, बहुत सारे एग्जामिनेशंस में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो अभी पहली बात, ये चर्चा में किस लिए आया? चर्चा में इसलिए आया कि जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, जिसको हम लोग वित्त मंत्रालय बोलते हैं हिंदी में, तो इन्होंने यहाँ पर इस स्कीम के जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसको थोड़ा सा बदल दिया है, उसके अंदर थोड़े से चेंजेस किए हैं। और चेंजेस करते हुए यहाँ पर यह बोला कि भाई देखो, जो भी पैसा आता है, मान लो जो भी पैसा यहाँ पर इस स्कीम के अंदर में दिया जाता है और उस पैसे के ऊपर जो भी ब्याज वगैरह मिलता है, वो पैसा पहले MPLAD अकाउंट के अंदर जमा होता था और यहाँ पर डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स के ऊपर खर्च किया जाता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, वो जो इंटरेस्ट और जो, जो ब्याज है वो यहाँ पर सरकारी खाते में जाएगा, कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में। ये कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया क्या होता है इसको समझेंगे, फिर MPLAD को समझेंगे, तब आपको ये मुद्दा भी समझ में आ जाएगा। तो पहले हम लोग इस पूरे इशू को समझने के लिए एक बेसिक सा मुद्दा समझते हैं कि आखिरकार ये MPLAD है क्या। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है कि जो एमपीज है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, वो अब यहाँ पर इस इंटरेस्ट का, इस ब्याज का यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो फंड आता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को फंड मिलता है, इसके ऊपर इंटरेस्ट ब्याज वगैरह मिलता है, उस ब्याज का ये अब एमपीज यूज़ नहीं करते, सॉरी यूज़ नहीं कर सकते। इस फंड का या फिर जो ये जो ब्याज है वो डायरेक्टली यहाँ पर सरकारी खाते में जो कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है उसके अंदर चला जाएगा। तो ये तो हुई हमारी खबर। अब खबर के पीछे बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि एग्जाम में डायरेक्टली पूछी जाएंगी, उसको कवर करेंगे। सबसे पहली चीज, ये सीएफआई होता क्या है, कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता क्या है। देखो, जब हम लोग बात करते हैं सरकारी फंड के बारे में, गवर्नमेंट के फंड्स के बारे में, तो आपको तीन प्रकार के फंड देखने को मिलते हैं। एक होता है पब्लिक अकाउंट, दूसरा होता है कॉन्टिजेंसी फंड और तीसरा होता है कॉन्सोलिडेटेड फंड। ये कौन कौन से आर्टिकल मेंशन्ड है? तो हमारे संविधान के आर्टिकल 266 में आपको पब्लिक अकाउंट के बारे में देखने को मिलेगा और आर्टिकल 267 में कॉन्टिजेंसी फंड के बारे में देखने को मिलेगा और आर्टिकल 266 के अंदर कॉन्सोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में देखने को मिलेगा। इसमें आपको ध्यान ये रखना है, यहाँ पर ये सरकार के जो फंड्स हैं इसमें सारा पैसा सरकार का ही देखने को मिलेगा, ठीक है। अब वो पैसा कैसा होता है आगे मैं आपको बताऊंगा। अभी हम लोग पब्लिक अकाउंट और कॉन्टिजेंसी के बारे में नहीं पढ़ रहे हैं, हालांकि इसके बारे में पहले पढ़ा भी चुका हूँ। अभी हम लोग फोकस कर रहे हैं कॉन्सोलिडेटेड फंड के बारे में। देखो होता क्या है यहाँ पर, अगर जो भी पैसा इस वाले फंड में है, इस फंड में से पैसा निकालकर कहीं पर भी खर्च करना है तो उसके लिए हमेशा एक पार्लियामेंट्री अप्रूवल चाहिए होता है। पार्लियामेंट का अप्रूवल मिलेगा, उसके बाद ही हम लोग यहाँ पर या, या फिर जो हमारी सरकार है वो इस फंड से पैसा निकाल के खर्च कर पाती है। तो एक बेसिक सा मुद्दा हो गया।
अब थोड़ा सा डिटेल से देखते हैं ये जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया ये होता क्या है, कहाँ पे मेंशन्ड है। देखो सीएफआई मैं इसको बोलूँगा आगे से ध्यान रखना, ठीक है, बार बार इस वर्ड को यूज़ करना थोड़ा सा टिपिकल हो जाएगा, तो सीएफआई हम लोग यूज़ करते हैं। देखो सीएफआई के अंदर क्या होता है, सरकार ने जितना भी पैसा कमाया, रेवेन्यू क्या होती है, यानी कि सरकार की कमाई, जो भी पैसा कमा रही है सरकार। अब सरकार जो पैसा कमा रही है वो टैक्स के माध्यम से कमा रही है, और टैक्स के अलावा नॉन टैक्स के माध्यम से भी कमा रही है। टैक्स जैसे कि इनकम टैक्स हो गया, सेंट्रल एक्साइज हो गया, कस्टम्स हो गया, और भी दूसरे प्रकार के रिसीट्स होते हैं जो कि सरकार के पास में आते हैं, है ना। कुछ गवर्नमेंट बिजनेस है वहाँ से सरकार के पास पैसा आ रहा है, तो ये तो हो गया हमारा टैक्स रेवेन्यू। उसके बाद नॉन टैक्स रेवेन्यू भी जो भी है, ठीक है, सरकार काफ़ी सारे एग्जाम्स कंडक्ट करवाती है, उसका पैसा लेती है, ठीक है, वो सब नॉन टैक्स रेवेन्यू हो गया। इस प्रकार के और भी बहुत सारे रेवेन्यूज़ हैं। तो ये जितने भी सारे रेवेन्यूज़ हैं वो सब यहाँ पर कहाँ पे चले जाते हैं, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में चले जाते हैं। तो सरकार का सारा पैसा आपको यहाँ पर जो सरकार की कमाई है वो सीएफआई के अंदर चली जाती है। और सीएफआई के बारे में कहाँ पर मेंशन्ड है, हमारे संविधान में आर्टिकल 266 क्लॉज 1 में। अब उसके बाद मान लो यहाँ पे सरकार ने कोई लोन उठाया है, कोई लोन लिया है, कुछ पब्लिक नोटिफिकेशन देकर या ट्रेजरी बिल के ऊपर लोन उठाया, तो वो सारा लोन भी सब कुछ इस सीएफआई फंड के अंदर में जाता है। कोई फॉरेन फंड आया है, फॉरेन सरकार से यानी विदेशी सरकार से कोई पैसा आया, लोन उठाया है, तो वो सब भी यहाँ पर इसी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के अंदर में जाता है। अब ये सारा पैसा इसमें चला तो गया, अब मान लो सरकार को इसमें से पैसा निकाल कर खर्च करना है तो उसके लिए क्या करना होगा, तो जितना भी यहाँ पर जो एक्सपेंडिचर हमारी सरकार करती है वो इस वाले फंड से निकाल कर करती है। लेकिन आपको ध्यान रखना है एक एक पाई का यहाँ पर हिसाब होता है। जितना भी पैसा यहाँ से निकलेगा उसके लिए सबसे पहली बात आपको पार्लियामेंट्री अप्रूवल चाहिए होता है। ये मैंने आपको बताया कि भाई एक एक पाई को खर्च करने के लिए यहाँ पर पार्लियामेंट्री अप्रूवल की आवश्यकता होती है। क्लियर हुआ? तो आपने यहाँ पर MPLADS Scheme के साथ साथ एक और मेजर पॉइंट को या फिर एक और मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर कर लिया है, जो कि है consolidated fund of India CFI। ये इसके बारे में मेंशनड है, एक और पिक्चर में लगा दिया, चाहो तो आप लोग रीड कर सकते हो। अब आते हैं MPLADS Scheme की तरफ। MPLADS Scheme क्या है? देखो MPLADS Scheme जो है ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, हमारी केंद्र सरकार के थ्रू चलाई जाने वाली स्कीम है, जिसको लाया गया था दिसंबर 1993 में। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है? देखो मेजर ऑब्जेक्टिव है जो हमारे एमपीज होते हैं। एमपीज कौन होते हैं? मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा के अंदर जो मेंबर्स हैं हमारे, वो हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहलाते हैं। अब इन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के अंडर में एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, जगह बटी हुई है, ठीक है। आपको पता होगा आपके एरिया से एमपी निकल कर गया हुआ है, तो यहाँ पर एक जगह बटी हुई है, ठीक है, वो जगह एमपी के अंडर में है। तो वो जो एमपी है वो उस जगह के डेवलपमेंट वगैरह का यहाँ पे पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि वहाँ पे जो विकास वगैरह वो एमपी करेगा। अब उस एमपी के पास में यहाँ पर कुछ पैसा भी आना चाहिए, सरकार कुछ पैसा देती है, ठीक है। अब जो सरकार यहाँ पर पैसा देती है इन एमपीज को, तो ये बेसिकली इसी पैसे को यहाँ पर जब एमपीज को दिया जाता है वो हमारी MPLADS Scheme कहलाती है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर मैं आपको अगर बताऊं तो यहाँ पर आप देख पाओगे इसी चक्कर में इसका जो नाम रखा गया है पूरी स्कीम का, वो यहाँ पर क्या है, member of parliament local area development scheme. ठीक है, तो लोकल एरिया के डेवलपमेंट के लिए ये स्कीम लेकर आई गई थी। इसके लिए जो पैसा है वो लगता है, ऑब्वियस सी बात है विकास के लिए, वो जो पैसा है वो एमपीज़ को दिया जाएगा और वो जो पैसा है वो एमपीज़ यहाँ पर अपने डेवलपमेंट की तरफ खर्च करेंगे। ठीक है, जो भी कॉन्स्टिट्यूएंसी यहाँ पर एमपीज़ को मिली हुई है वहाँ पर कोई एसेट के ऊपर खर्च ना करना है, जैसे कि वाटर की फैसिलिटी अवेलेबल करवानी है, एजुकेशन के लिए पैसा खर्च करना है, पब्लिक हेल्थ के ऊपर खर्च करना है, साफ सफाई के ऊपर, रोड बनाने के ऊपर, तो इन सब चीज़ों के ऊपर जो भी खर्च करना है अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर में, ठीक है, वो सारा पैसा यहाँ पर क्या होता है, वो सब एमपी को पैसा मिलता है कि भाई, क्योंकि एमपी रिकमेंड करता है भाई हाँ यहाँ पे काम करवाना है, हमें इसके लिए पैसा चाहिए, और इसी चक्कर में पैसा दिया जाता है। कितना दिया जाता है वो सब आगे मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पे पहले मैं आपको ऑब्जेक्टिव समझा रहा हूँ। फिर यहाँ पर अब क्या है, देखो कहानी सिर्फ यहाँ तक नहीं रुकी है। पहले तो यहीं तक थी कहानी कि भाई यहाँ पर एजुकेशन, हेल्थ, साफ सफाई, रोड, इन्हीं चीज़ों के लिए पैसा दिया जाता था। लेकिन 2016 से क्या किया गया, MPLADS फंड को यूज़ किया जा सकता है स्वच्छ भारत अभियान के लिए, इंडिया कैंपेन के लिए, सुगम्य भारत अभियान हो गया, प्लस और भी ऐसे यहाँ पर हमारी योजनाएं हो गई, उसके लिए भी यहाँ पर इस फंड का इस्तेमाल किया जा सकता है, ऐसा यहाँ पर अनाउंसमेंट हो चुका था। तो ये तो हुए इसके ऑब्जेक्टिव। अब इस स्कीम को लागू कैसे किया जाता है तो इसको समझते हैं। देखो इस पूरे प्रोसेस में, इस स्कीम के अंदर में क्या होता है कि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बोलता है भाई यहाँ पे काम की आवश्यकता है, यहाँ पर काम होना है, है ना, इसके लिए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास पैसे आते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर थोड़ा समझने के लिए, जो पैसा है वो सालाना पाँच करोड़ आता है और वो पाँच करोड़ बेसिकली ढाई करोड़ ढाई करोड़ करके दो इंस्टॉलमेंट में दिया जाता है। अब वो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो यहाँ पर अपना काम, मतलब जो भी काम करना होता है वो सारा काम रिकमेंड करता है एक नोडल डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को या फिर उस एरिया के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को। उस डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऊपर सारी जिम्मेदारी दे दी जाती है कि आप रिस्पॉन्सिबल हो, आप यहाँ पर ये सारा काम करोगे। ठीक है, तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्या करता है, रिकमेंड कर देता है ये सारा काम एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की तरफ। तो यहाँ पर वो जो नोडल डिस्ट्रिक्ट या फिर जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है वो रिस्पॉन्सिबल होता है, वो यहाँ पर इन सारी चीज़ों को इंप्लीमेंट करता है। ठीक है, वो सब कुछ यहाँ पर मेंटेन करता है, सारी डिटेल्स को मेंटेन करता हुआ चलता है और जो सारा काम जो भी होना है उसको इंप्लीमेंट करता है, जो पैसा खर्च होना है उसकी सारी डिटेलिंग्स वगैरह भी यहाँ पर बनाता है। क्लियर हो गया। आगे बात करते हैं। अब इसकी फंक्शनिंग के बारे में चर्चा करें तो हर साल हर एक एमपी को पाँच करोड़ रुपया दिया जाता है दो इंस्टॉलमेंट में, ढाई करोड़ ढाई करोड़ करके पाँच करोड़ रुपए दे दिया जाता है उन्होंने। अब वो जो पैसा है वो यहाँ पर एमपीज इस डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ के ऊपर लगा देते हैं। अब यहाँ पे जो एमपीज है वो लोकसभा के एमपीज हैं, ठीक है, लोकसभा के जो एमपीज होते हैं वो अपने डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी को रिकमेंड करते हैं कि भाई यहाँ पे काम होना है, और जो राज्यसभा के एमपी हैं वो यहाँ पर स्पेंड करते हैं राज्य के ऊपर में।
ऑब्वियस सी बात है, क्लियर हुआ। फिर उसके बाद मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया कि जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं, यानी कि राज्यसभा लोकसभा के जो भी नॉमिनेटेड मेंबर्स हैं वो यहाँ पे रिकमेंड कर सकते हैं कोई भी काम को कि हमारे देश में यहाँ पर काम होना है, ठीक है, तो उनका भी रिकमेंडेशन हो सकता है इसमें। तो इस प्रकार से यहाँ पर MPLADS Scheme काम करता है, कितना कितना पैसा अनाउंस किया जाता है ये भी आप लोगों ने समझ लिया। अब इस पिक्चर के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, इस MPLADS Scheme को अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। तो फटाफट यहाँ पर एक ओवरव्यू लेते हैं। जो ये मान लो एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो गया, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने क्या किया, कुछ काम वगैरह होना है, इसके कॉन्स्टिट्यूएंसी में कुछ डेवलपमेंट होना है, तो उसने वो जो काम है वो रिकमेंड कर दिया डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को। अब वो जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, कलेक्टर है वो सारा काम देखेगा, ठीक है, काम क्या होना है, जो भी यहाँ पर, अ, एजेंसी जो काम करेगी, डेवलपमेंट करेगी, वो कौन सी एजेंसी होनी चाहिए, तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर जो भी लागू करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो जिम्मेदारी है, वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास में आ जाएगी। और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर यहाँ पर ही सारी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट कर कर ये सब कुछ यहाँ पे पोस्ट कर देगा डिस्ट्रिक्ट जो अथॉरिटी ऑफिस है वहाँ पर, या फिर W W dot M P lad dot government dot in website पर। प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो इसी में एक और बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट ये भी है कि जो सिटीजन्स है, आप हो मैं हूँ, हमारे पास यहाँ पर एक राइट है, राइट टू इन्फॉर्मेशन का, आरटीआई का। वो यहाँ पर हक यह है कि हम लोग क्या कर सकते हैं, ये आरटीआई जारी करके पूछ सकते हैं भाई कहाँ कहाँ पर पैसा खर्चा जा रहा है, किस लिए खर्चा जा रहा है, ठीक है। इसी चीज़ के अंदर इस चीज़ का भी यहाँ पर एक अलाउंस दे रखा है। क्लियर हुआ। बाकी मैंने फिर उसके बाद यहाँ पे बताया गया ये जो पैसा है ये निकल कर आता है और ये पाँच करोड़ रुपए एनुअली दिया जाता है, ढाई करोड़ ढाई करोड़ करके यहाँ पर इंस्टॉलमेंट्स में आता है। ये जो पैसा है डायरेक्टली डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी में आता है और उसके बाद यहाँ पर इस पैसों का पूरा प्रॉपर यूज़ करके जो डेवलपमेंट वगैरह वो कर लिया जाता है। क्लियर हुआ। तो ये तो MPLADS Scheme को समझ लिया। लेकिन इसी MPLADS Scheme के अंदर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम यह है कि जो comptroller and auditor general of India, जिसको हम लोग कैग बोलते हैं, अच्छा ये बताओ आज के टाइम पर, करंट टाइम पर भारत के कैग कौन है, नीचे comment सेक्शन में नाम बताना। तो जो comptroller and auditor general of India है that is CAG. तो इन्होंने यहाँ पर बताया कि भाई बहुत सारे ऐसे भी हम लोगों ने इंसिडेंसेस देखे हैं जहाँ पर इस पैसे का मिसमैनेजमेंट हुआ है, ठीक है। फिर दूसरा यहाँ पर इशू है कि भाई यहाँ पर जो स्कीम है इसको कोई भी गवर्न नहीं कर रहा है, कोई कानून से गवर्न ही नहीं हो रही है, यहाँ पर अपने आप ऐसे काम चल रहा है, तो भाई यहाँ पर बहुत सारे घोटाले भी देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पे जो पैसा उसका प्रॉपर यूज़ नहीं हो पाता है। क्लियर हुआ। तो ये सारी बातें हम लोगों ने MPLADS Scheme के बारे में जान ली हैं। I hope आप लोगों को मज़ा आ चुका।